सावन का महीना शुरू हो चुका है इन दिनों लोग भगवान शिर्प के दर्शन करने के लिए उनके मंदिरों में जाते हैं भगवान शिर्प के किसी मंदिर में आपको छोटी तो किसी में बड़ी निर्ती देखने को मिलेगी लेकिन आज हम आपको भगवान शिर्प की सबसे उन्ची प्रतिमाओं के बारे में बताने जा रहे हैं देश विदेश में बनी भगवान शुविन नूर्टियों को आप दूर से भी देख सकते हैं तो चलिए जानते हैं भगवान शुव की सबसे उंचे स्टेचों के बारे में करनाटक मुरुदेश्वर मंदर करनाटक में बनाया गया यह मंदर दिन्या भर में प्रसिद है पूमो और पानी से गिरे मंदर में बनी भगवान शुव की प्रतिमा 123 पीट उंची है जिसे देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं तमिलनादू आद्योग मंदर तमिलनादी के कोईंबटो में 112 पीट उंची भगवान शुव की मुर्ति है और यह मुर्ति सेंटर ओफ अट्रेक्शन है इस मुर्ति को देखने के लिए यहां हजारों लोगों की भीवी मर्ती है यह भारत की पहनी और इकलोती ऐसी प्रतिमा है जो की आदी बने हुई है नेपाल के लाशनात मंदर नेपाल के चितफोल इलाके में बनी शिपकी इस मुर्ति को दुनिया की सबसे उंची प्रतिमा माना जाता है 143 फिट इंची इस मुर्ति को बनाने के लिए करीब 6 साल और 11 करोड रुपे लगे हैं मौरीशस मंगल महादेव मौरीशस का सबसे पवित्र स्थान माना जाने वाले इस मंदर में बनी धर्वान शिपकी मुर्ति 108 फिट इंची है जीन के किनारे बने इस मंदर की फूबसुरती देखकर हर कोई हैरान रहे जाता है उत्तर प्रदेश शिप प्रतिमा इलाहबाद की गंगा नदी के किनार शिपकी 108 फिट इंची शिप प्रतिमा स्थापित की गई है वागवन पर बनाई गई शिपकी ये मुर्ति भी दुनिया की सबसे उंची प्रतिमा मानी जाती है सिपकिम नामची शिप सिपकिम के सिद्धिश्वर नामची शिप मंदर में स्थित्य प्रतिमा भी 108 फिट इंची है इस मंदर की खास बात यह है कि यहां शिप भगवान की मुर्ति के साथ उंके ज्योतिली की भी स्थापना की गई है उत्तरा खंट फर्की पॉड़ी सौ फीट उंची शिपकी ये मुर्ति हरिद्वार के हर्की पॉड़ी के पास थित है शिपकी इस प्रतिमा को देखने के लिए टूरिस्ट देश विदेश से आते हैं